दोस्तों, इंसान जिंदाबाद। दोस्तों, ये जो तबाही आपके सामने चल रही है, ये तबाही नहीं है, ये तो एक छोटा सा ट्रेलर चल रहा है। तबाही तो अब देखना दोस्तों, तबाही अब शुरू होगी। पूरी दुनिया भारत की तबाहियों से सबक हासिल करेगी दोस्तों। वो दिन आ चुका है नज़दीक। हमने बहुत समझाया था पूरी दुनिया को दोस्तों, दुनिया के चलाने वालों को समझाया था, लेकिन हमारी बात किसी ने नहीं मानी थी। आज वो सारी हकीकत आपके सामने है। जो मंजर मैंने दुनिया के चलाने वाले राष्ट्रपति और प्रधानमंत्रियों को लिखा, वो सेम मंजर पूरी दुनिया के सामने मौजूद है। आप मेरे लेटर पढ़ सकते हैं। किसी को अगर मेरे लेटर की ज़रूरत है तो मैं उसकी कॉपी उसके पास, अपने दोस्तों के पास फ़ौरन भेज सकता हूँ। दोस्तों, ये जो तबाही चल रही है, इसका नाम कोरोना दिया गया है। दोस्तों, ये कोरोना तो नाम दिया गया है बीमारी को, असलियत में हम ये सच्चाई यह है दोस्तों कि आज जो हम अरबों संखों टन बारूद छोड़ते हैं, अरबों संखों टन डेली बारूद छोड़ते हैं, यह उसकी जहरीली गैसों का असर है जो आप देख रहे हैं। मैंने लिखा था, मैंने अमेरिका को लिखा था दोस्तों, बराक ओबामा को जो लेटर लिखा था तो उसमें यही लिखा था मैंने कि बंद कर दो ओबामा साहब, ये बारूद का निकालना, पहाड़ों को से जो बारूद निकालना है आप इसको बंद करो उठा के, वरना ये बारूद की गर्मी पूरी दुनिया को ख़त्म कर देगी, पूरी हवाओं को, पूरे nature को गंदा कर देगी, जहरीला कर देगी। अगर यकीन ना हो तो एक कमरे में आप जाइए, उसमें एक अनार छोड़ लीजिएगा और दो मिनट जिंदा रह के दिखा दीजिएगा, आप दो मिनट में ही ख़त्म हो जाएगा, दो तीन मिनट में आपका दम घुट जाएगा। इतनी जहरीली गैसें जो हम अपने पागलपन में छोड़ते हैं, अरबों संखों रुपए में आग लगा के, या हज़ारों टन बारूद जो हम छोड़ रहे हैं अंतरिक्ष के अंदर, ये दोस्तों एक ग्लोब का रूप ले चुकी है। ये जहरीली गैसें अभी धरती की तरफ आ रही हैं, ये जहरीली गैसें अभी धरती की बिल्कुल नज़दीक आ चुकी हैं दोस्तों। दोस्तों, कुछ दिनों बाद आपको इंसान तो इंसान का जल्दी से 20-20 किलोमीटर तक आपको इंसान दिखाई नहीं पड़ेगा। ये हाल होने वाला है इस देश का, भारत का, क्योंकि हमारे भारतवासी बिल्कुल नहीं जानते सोचना समझना, जो इनमें इनके दिल में आता है वो करते हैं। दोस्तों, अगर वाकई आप लोग इंसान हो, आपके अंदर इंसानियत बाकी है, तो इस देश को बचाओ, इस धरती को बचाओ, इस धरती माँ को बचाओ, इस इंसान को बचाओ। ये नहीं कि गांधी छाप को इकट्ठा करने के लिए, इस करेंसी डॉलर शैतान को इकट्ठा करने के लिए पूरे देश को तबाह कर दिया जाए उठा के। नहीं दोस्तों, ऐसा मत सोचो। एक दिन इस धरती से सब जाओगे, रोकेगा कोई नहीं दोस्तों।
कुछ ऐसा काम करके जाओ जिससे दुनिया वाले तुम्हें याद करें। कुछ इतना अच्छा काम करके जाओ इस धरती के ऊपर कि जब तक इंसान रहे दोस्तों, जब तक लोग आपको भगवान की तरह पूजा करें। इस परले में एक इंसानियत का रूप पेश करो अपने अंदर से, अपने अंदर से हैवानियत का रूप खत्म कर दो और इंसानियत को जगाओ और इस इंसान का साथ दो। दोस्तों, कोई चीज साथ लेके नहीं जाएँगे आप लोग, सब कुछ यहीं रह जाता है एक पल के अंदर। लेकिन एक अहंकार, लेकिन भारतवासियों का अहंकार एक दिन जरूर टूटेगा, वो बहुत जल्दी दिन आ चुका है दोस्तों। जितने अहंकारी आज भारतवासी हो चुके हैं, ये मैं सब अपने दिमाग से देख रहा हूं दोस्तों। दोस्तों आओ इस Manav को बचाएं, इस संसार को बचाएं, इस भारत देश को बचाएं, जिस धरती पे हम खाते हैं, रहते हैं, सोते हैं। आज हमने इसकी जहरीली गैसों से खत्म कर दिया है, इसके nature को, अपने nature को तबाह कर दिया है बिल्कुल हम लोगों ने उठा के। दोस्तों हर चीज में केमिकल मिलाया जा रहा है, हर सब्जी में केमिकल, हर खेत में कोई सी चीज ऐसी नहीं है जिसमें हम जहरीले केमिकल नहीं मिला रहे। <coughs> दोस्तों हम अपने बच्चों की परवरिश नहीं कर रहे हैं, हम अपने बच्चों को परवरिश नहीं कर रहे हैं, हम अपने बच्चों को जहर दे रहे हैं। हर चीज में, हर चीज के अंदर nature के खिलाफ हम लोग चल रहे हैं। हर चीज में इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं, न वो सब्जियों में वो जायके रहे, न कि न अंगूर का वो जायका रहा, मिठास रहा, किसी भी चीज का कोई जायका, सब कुछ हमने खत्म कर दिया है अपने पागलपन में रुपया इकट्ठा करने के चक्कर में आके। और कहते हैं हम लोग समझदार हैं। दोस्तों ये समझदारी नहीं है। आओ आओ मैं तुम्हें बताऊंगा कि इस कोरोना का इलाज क्या है। दोस्तों nature में जहां जहां भी मेरे दोस्त बीमार पड़े हुए हैं, वो कहीं ना जाएं, वो सिर्फ पीपल, पिलखन, बरगद की पेड़ों के नीचे जाकर लेट जाएं। मैं दावा यकीन से कहता हूं आप लोगों को दोस्तों कि आपकी तबीयत बिल्कुल सही हो जाएगी, आपको किसी ऑक्सीजन की नहीं, क्योंकि ये पेड़ दोस्तों देवता कहलाए हैं इस धरती पर, हमने इनको खत्म कर दिया है अपनी आन बान शान के लिए। दोस्तों ये वो दाता है, पेड़ जो दाता है, ये अपना पीपल है, पिलखन है, बरगद है, ये पेड़ दाता है जो नई ऑक्सीजन मानवों को देते थे इस धरती पे। हमने इनको बिल्कुल उजाड़ के यूकोलिप्टस और पॉपुलर के पेड़ लगाए हैं दोस्तों। सोचो सोचो क्या लेके जाओगे साथ में दोस्तों, सोचो तो सही, कम से कम बहुत हो चुका है। इस फकीर को दोस्तों 25 साल हो गए इस देश को संभालते हुए, इस परले को संभालते हुए, इस परले को रोकते हुए 25 साल हो गए हैं, क्योंकि मुझसे ये तबाही नहीं देखी जाएगी दोस्तों। आओ आओ दुनिया के चलाने वालों, इस तबाही का मुकाबला करके दिखाऊं आपके सामने मैं। रोक दो सब कुछ। अगर इस तबाही से अगर आप बचना चाहते हैं तो जितनी जहरीली गैसें, जितने जहरीले पदार्थ हम अपने बच्चों को खिला रहे हैं, इनको आपको रोकना पड़ेगा, इस पर कंट्रोल करना पड़ेगा, तब जाके ये धरती सही हो पाएगी। मानो बहुत बड़ी शक्ति है दोस्तों इस धरती पे।
आज दुनिया का निज़ाम मानव चला रहा है, पूरे संसार में सोच मानव की फैली पड़ी है। दोस्तों, मानव बहुत बड़ी शक्ति है। आओ दोस्तों, आओ इस तबाही का मुकाबला करके हम आपको दिखाएँ कि हम इस बीमारियों से, इन तबाहियों से कैसे बचेंगे। दोस्तों, हमें सोचना पड़ेगा, हमें समझना पड़ेगा। हाँ आओ आओ मैं सिखाऊँगा दोस्तों, आओ कोरोना के मरीज हो मेरे पास, मैं तुम्हें दिखाऊँ कि कोरोना का मरीज कैसे सही होता है। आओ मेरे पास, मैं आपको दिखाऊँगा कि मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि कोई शक्ति इस फकीर के साथ में है दोस्तों, जो मेरा साथ देती चली आ रही है। कोई शक्ति है जो मेरा साथ दे रही है, मुझे हौसला बढ़ा रही है। आओ मैं दिखाऊँगा आप लोगों को कि तबाही कैसे रुकती है। आओ तो सही समझदार दोस्तों, अगर तुम्हारे अंदर सोचने समझने की सलाहियत है वैज्ञानिकों, तो आओ मेरे पास, मैं तुम्हें बताऊँ ये तबाही कैसे उत्पन्न हुई है और ये तबाही कैसे रुकेगी। ये तो कुछ भी नहीं है, अभी तो ट्रेलर चल रहा है दोस्तों, तबाही तो अब देखना मेरे दोस्तों। ये भविष्यवाणी तो मैं बहुत पहले कर चुका हूँ कि पूरी दुनिया जो है भारत की तबाही से सबक लेगी दोस्तों, ये याद रखना, पूरी दुनिया सबक लेगी इन चंद दिनों के अंदर ही अंदर। इतनी बड़ी तबाही देश के अंदर मचने वाली है। तो आओ आओ दोस्तों मेरे साथ, मैं बताऊँगा आपको कि इस तबाहियों से कैसे बचा जाएगा, इन बीमारियों से कैसे बचा जाएगा। दोस्तों, हम nature के खिलाफ चल रहे हैं, हमने nature को बिल्कुल तबाह कर दिया अपने अहंकार में आके, इसलिए दोस्तों इस तबाही का अंत, इस दुनिया का अंत आ गया है। यह अंत हम लाए हैं खुद दोस्तों अपनी अपनी हविस को पूरा करने के लिए। हमने रुपया डॉलर इकट्ठा करने के चक्कर में अपनी इस धरती को बिल्कुल तबाह और बर्बाद कर दिया है कि डॉलर इकट्ठा हो जाए, रुपया इकट्ठा हो जाए, गांधी छाप इकट्ठा हो जाए। दोस्तों ये कुछ काम नहीं आता, एक पल में बड़े से बड़ा सूरमा इस धरती से चला जाता है। तो आओ दोस्तों बचाएँ इस धरती माँ को, आओ मेरे देशवासियों निकल के इस तबाही का मुकाबला करके दिखाएँ आपके साथ में हम आपको कि तबाही कैसे रुकती है। इंसान बहुत बड़ी शक्ति है दोस्तों, मानव अगर ये सोच ले कि मैं हूँ कौन इस धरती पे, तब उसे पता चलेगा मानव कितनी बड़ी शक्ति है इस धरती पे। तो आओ दोस्तों इस तबाही का हम डटकर मुकाबला करने का आपको रास्ता बताएँ। दोस्तों मेरे पास सारे रास्ते मौजूद हैं इस तबाही से मानव को बचाने के लिए। मैंने अपने लेटरों में, अपनी किताबों के अंदर सब कुछ लिख दिया है। इस मानव को, इस धरती को, इस संसार को बचाने, हर तबाही से बचाने का रास्ता मेरे पास दोस्तों मौजूद है। आओ वैज्ञानिकों, आओ दुनिया के चलाने वालों, मैं तुम्हें बताऊँगा कि धरती बचेगी कैसे, ये संसार कैसे बचेगा। आओ तो सही, कम से कम हमने बहुत कुछ लिख के देख लिया तो हमारे लेटरों की मजाक उड़ाई गई, हमारे लेटरों को हँसी मजाक में डाल दिया गया। आज अंजाम तुम्हारे सामने आ चुका है दुनिया चलाने वालों। कम से कम ये सोचो कि हमें दुनिया में रहना कैसे है। आओ मैं दोस्तों तुम्हें रहना सिखाऊं, आओ वैज्ञानिकों मैं तुम्हें आविष्कार करना सिखाऊं, आओ लेखकों मैं तुम्हें लिखना सिखाऊं कि लिखना किसे कहते हैं। बहुत लिखे आप लोगों ने, हकीकत लिखो सब जमीन की, इस nature की हकीकत लिखो, इस मानव की हकीकत लिखो कि आज मानव किस पोजीशन में पहुँच चुका है।
सोचो दोस्तों, सोचो, आओ मेरे पास, मैं सब इस तबाही से बचा लूँगा दोस्तों आपको। ये मैं यकीन के साथ कह रहा हूँ, मैं दावा नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मुझे इतना यकीन है कि कोई शक्ति मेरे साथ है जो इस तबाही से इस Manav को मुझे मेरे साथ आपको बचा के ले जाएगी। ये मैं आपके यकीन के साथ कह रहा हूँ दोस्तों, दावा नहीं करता हूँ। एक फकीर संत आदमी हूँ, 25 साल संन्यास लिए हुए हो चुके दोस्तों मुझे इस देश को संभालते संभालते मेरे बस खत्म हो चुका हूँ दोस्तों, इस दुनिया के लानते सुनते सुनते। हर आदमी मुझे बुरा बताता है, ये पागल है, ये ऐसा है, ये वैसा है, ये चोर है, ये लुटेरा है। अरे दोस्तों, कहने वालों मेरे दोस्तों, कभी मेरी जिंदगी में झांक के तो देखो कि कभी इस इंसान से आज तक किसी इंसान को तकलीफ हुई है। आओ दोस्तों, आओ मेरे पास और इस जिंदगी पे धब्बा लगा के दिखाओ। आओ, मैं तुम्हें रास्ता बताऊँगा दोस्तों, हम तुम्हें रास्ता बताएँगे इस तबाही से बचने का। दोस्तों अगर तबाही से ना बचाया इस फकीर ने आपको, तो इसके सामने जहर का प्याला रख देना उठा के। दोस्तों बड़े से बड़ा करे, मैं पूरी दुनिया के चलाने वालों से कहता हूं कि दो चार मरीज जो सबसे सीरियस हैं वो मेरे सामने लाएं, मैं उन्हें बचा के दिखाऊंगा कि देखो ये nature वो शक्ति है, ये निजाम वो प्राकृतिक वो शक्ति है जो हर मरज की दवा इस nature के अंदर मौजूद है। मैं इस nature से उस कोरोना के मरीज का इलाज करूंगा, मैं उसे पीपल के पेड़ के नीचे सुलाऊंगा, मैं उसे बरगद के पेड़ के नीचे सुला के सही कर दूंगा दोस्तों। हाँ दोस्तों, ये वो दाता पेड़ हैं, ये वो दाता हैं कि कभी इन पेड़ों की पूजा हुआ करती थी, हमने अपने अहंकार में आकर काट के फेंक दिया, अंजाम तुम्हारे सामने आ चुका है दोस्तों। तो आओ दोस्तों, हम सब मिलकर अपनी इस प्यारी माँ धरती को बचाएं और इसे फिर इसी तरह स्वर्ग बनाएं जैसे ये पहले थी। वही मोहब्बत, वही मानवता, वही इंसानियत फिर से पैदा करें अपने अंदर और एक बार इस धरती को इस तबाही से डटकर आपको मुकाबला करें। आओ दोस्तों मेरे साथ, हम आपके साथ हैं। इंसान जिंदाबाद, इंसानियत जिंदाबाद, मोहब्बत जिंदाबाद।